BHUMI PEDNEKar, स्वरा भास्कर, इम्तियाज अली, अनुराग कश्यप और गुलशन देवैया जैसी कई CELEBRITIES THURSDAY रात SUDHIR MISHRA के डायरेक्शन वाली फिल्म AFWAAH की स्पेशल स्क्रीनिंग में शामिल हुए। फिल्म में MAIN LEAD ROLE निभा रहे NAWAZUDDIN SIDDIQUI को स्क्रीनिंग पर नहीं देखा गया। फिल्म थिएटर्स में 5 मई को रिलीज हो रही है। NAWAZUDDIN SIDDIQUI के साथ SUDHIR MISHRA की फिल्म में एक्टिंग करने वाली भूमि पेडनेकर अपनी लेटेस्ट रिलीज AFWAAH की स्पेशल स्क्रीनिंग में बेहद स्मार्ट दिख रही थी। गैंग्स ऑफ वासेपुर जैसी फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके अनुराग कश्यप भी स्क्रीनिंग में शामिल हुए। तमाशा, जब we met जैसी कई फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके इम्तियाज अली ने भी स्क्रीनिंग में शिरकत की। फिल्म स्त्री में अपने रोल से सबका दिल जीत चुके एक्टर अपार शक्ति खुराना ने भी इस इवेंट में हिस्सा लिया। एक्ट्रेस स्वरा भास्कर भी स्क्रीनिंग के दौरान मौजूद रही। गुलशन देवैया भी इस इवेंट में नजर आए। वो अपनी नेक्स्ट सीरीज दहाड़ में नजर आएंगे, जिसमें उनके साथ सोनाक्षी सिन्हा और विजय वर्मा भी शामिल हैं। फिल्म AFWAAH की बात करें तो ये कहानी एक अफवाह की है जो नवाज और भूमि के बारे में फैलाई जाती है। नवाज विदेश से भारत लौटे हैं और यहाँ कुछ करना चाहते हैं। भूमि एक राजनेता की बेटी है और पिता उनकी शादी एक यंग नेता सुमित व्यास से तय कर देते हैं। भूमि ये शादी करना नहीं चाहती और घर से भाग जाती है। फियांसे के लोग उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं और नवाज उन्हें बचाने की कोशिश करते हैं। नवाज यानी राहब मुस्लिम धर्म के हैं और भूमि का रोल हिंदू है। फिर भूमि का फियांसे ये अफवाह फैला देता है कि एक मुस्लिम शख्स उनके हिंदू फियांसे को लेकर भाग गया है और ये लव जिहाद का मामला है।